नमस्कार किसान भाइयों, एक बार आपका फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल किसान कनेक्शन पर। तो आज हम आपको लेकर आए हुए हैं जिला मुरादाबाद में। जिला मुरादाबाद में उमरी चौराहे के पास में हमारे साथ में एक सरकारी अध्यापक हैं, श्री मनोज कुमार जी हैं। तो उनसे आपको मिलवाते हैं और एक सरकारी Teacher होने के साथ में कैसे इनको ये desi murgi farm चलाने का आइडिया आया, कब से चला रहे हैं और कैसा इनका अनुभव रहा। जो एक सच्चाई वाली जानकारी है भाई, लाखों करोड़ों कमाए वाले वीडियो को छोड़ के जो आप सच्चाई वाली वीडियो देखना चाहते हैं तो मैं कोशिश करता हूं आपकी कि आपको ज़मीन की तह तक जाकर एक सही जानकारी दी जाए। तो आइए मिलते हैं और मिलवाते हैं आपको। तो मास्टर जी, सबसे पहले तो स्वागत है आपका किसानों के चैनल किसान कनेक्शन पर।
नमस्कार जोशी साहब, आपका भी स्वागत है हमारे फार्म पर।
तो थोड़ा सा अपना और अपने फार्म का परिचय जो किसान भाई हमें आसपास से देख रहे हैं वो थोड़ा दे दीजिए, ताकि जो आपसे देसी मुर्गा लेना चाहे, अंडा लेना चाहे, आराम से संपर्क कर सके।
जी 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 बिल्कुल। मेरा नाम मनोज कुमार है, गांव हमारा मोहम्मदपुर भगवान दास, तहसील कांड और ज़िला मुरादाबाद।
तो अब हम बात करते हैं सर अपने मुर्गी फार्म की।
जी
काफ़ी लंबा चौड़ा मुर्गी फार्म आपका है। अभी आपने बच्चा इसके एक तिहाई पोर्शन में डाला हुआ है।
जी हाँ।
तो ये सरकारी अध्यापक होने के साथ में आपको ये desi murgi farm चलाने का आइडिया कैसे आया?
देखिए, बस जो है शौक़ था पहले से ही चीज़ों का, और ये खेत जो है ज़मीन हमारी गांव के पास में ही है, तो बस एक देख के लगा कि यार कुछ थोड़ा सा जो है मतलब यहाँ मतलब थोड़ा सा व्यवस्था करनी चाहिए। कुछ एक छोटा सा फार्म बनाया था पहले, हाँ, 20 बाई 40।
जो आपका ये साइड में एक फार्म दिख रहा है, तो इससे आपने शुरुआत की थी।
हाँ, एक फार्म है। जी जी, शुरुआत की थी, 20 बाई 40 का फार्म बनाया था, कच्चा ही फार्म बनाया था।
अच्छा,
तो उसमें हमने 500 चूज़े शुरुआत की थी। थोड़ी दिक्कतें आई शुरू में, पता नहीं था ब्रूडिंग के बारे में और चीज़ों के बारे में, तो वो उसमें मोर्टेलिटी ज़्यादा हो गई। फिर पता चला कि फ्री रेंज और ये वो सब किया, तो थोड़ा सा मतलब कुछ इंटरेस्ट हुआ।
मतलब धीरे धीरे देख के सीख के और इंटरेस्ट एक आता चला गया।
हाँ हाँ, आता चला गया। मतलब हमने किया धीरे धीरे, ये नहीं कि शुरू में भी 2-4 हज़ार डाली, ऐसा नहीं, थोड़े शुरुआत की थी तो बस।
मतलब सीखते हुए एक्सपीरियंस को लेके और जैसे मार्केटिंग बढ़ती चली गई तो आप इस फार्म को भी बढ़ाते चले गए।
हाँ जी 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 बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
अब जो ये आपने ये फार्म बनाया, ये आपका काफ़ी लंबा चौड़ा फार्म है। ये लगभग कितनी लंबाई चौड़ाई में आपने बनाया?
जी। ये 100 फीट लंबा है और 25 फीट चौड़ा है।
तो लगभग 2500 स्क्वायर फीट का ये अपना फार्म है।
जी हाँ, 2500 स्क्वायर फीट का है।
तो इसमें तो काफ़ी सारे बच्चे आ जाएंगे अगर हम बात करें तो भी।
हाँ, इसमें तो बहुत सारे ऐसे आ जाते हैं।
लगभग अगर हम बॉलर की बात कर लें, जो देसी भाषा में बॉलर बोल देते हैं, ब्रॉयलर, तो लगभग 2-2.5 हज़ार बच्चा बड़े आराम से आ जाएगा।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, आराम से आ जाएंगे। हाँ बिल्कुल आ जाएंगे।
तो इस फार्म को भी हर आदमी जानना चाहता है कि 1000 बच्चों का फार्म तैयार करने में लगभग कितना खर्चा आ जाता है। तो वही हम एवरेज लेके चलें कि इस फार्म के मान लीजिए 2000 बच्चे हम ले लेते हैं, तो लगभग 2000 बच्चों का फार्म बनाने में आपको कितना इन्वेस्टमेंट करना पड़ जाता है?
जी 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 बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, मैंने जो छोटा वाला फार्म बनाया था वो मुझे कुछ थोड़ा सा उसमें मुझे कमी दिखाई दी थी, मतलब वो हाँ मजबूत करके वो मेरा फार्म उसका जो फाउंडेशन कमज़ोर था नीचे से जो होता है, तो एक दो बार आंधी में वो गिर भी गया, तो उसी वजह से मैंने ये नीचे से पक्का करके बनाया, मजबूत करके, तो इसमें कुछ खर्चा ज़्यादा आया।
अच्छा, उसके बाद आपने इसको थोड़ा मॉडिफाई कर दिया। अच्छा अच्छा अच्छा। तो जैसा आपके पिलर दिख रहे हैं पीछे हमारे, अगर हम बात करें लोहे के पिलर हैं, तो और बाकी चारों तरफ से भी आपने सीमेंट के पिलर लगवाए हुए हैं।
जी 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 बिल्कुल जी। हाँ
तो ये आपने एकदम पक्का नीचे बाउंड्री भी चारों तरफ से करा दी है
हाँ, बाउंड्री भी ये 4-4 फीट है ये पूरी।
ताकि कुत्ता वगैरह कोई या कुछ ना खोद पाए।
कोई चीज़ हाँ ना खोद पाए।
तो इसमें लगभग कितना खर्चा आ गया था अपना?
मेरा इसका सब कुछ बनाने में लगभग टोटल 1.5 लाख से ऊपर खर्चा आ गया था।
अच्छा, 2000 बच्चों का हम ले लें तो अगर हम 1000 बच्चों का लेके चलें तो उसी को आधा डिवाइड कर दें तो लगभग 75,000 रुपये में आदमी फार्म मजबूत बनाओगे तो, और बाकी कच्चे शुरुआत करता है 10-20 हज़ार में बना सकता है।
जी हाँ हाँ, अगर मजबूत बनाओगे बढ़िया तो। हाँ हाँ, तो उसमें तो कोई बात ही ना।
तो इसके ऊपर जो आपने चुनाव किया, ये छप्पर टाइप से आपने सेट बनवाया है, तो ये आपने कच्चा ही क्यों बनाया ऊपर से?
<laughs> जी बिल्कुल। दरअसल बात क्या है, पक्के में देखिए टीन डालो एक तो उसमें कॉस्टली बहुत हो जाएगा।
ज़्यादा डबल खर्चा हो जाएगा और भी
हाँ, और फिर ये है कि भाई फार्म है, अब ये है कि चलता ना चलता, अब इतना पैसा इन्वेस्ट करके तो।
भाई। अच्छा, आपने मतलब फार्म आगे को चल पाए ना चल पाए, मार्केटिंग को देखते हुए कि पहले कच्चे से शुरुआत करें कम इन्वेस्टमेंट के साथ, बाद में
हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल। शुरुआत फिर बाद में देख लेंगे। और फिर दूसरा ये कि थोड़ा टेम्परेचर भी इसमें मेंटेन रहता है।
भाई मेन चीज़ देखी जाए तो सर्दी में थोड़ा जब कच्चा फार्म है ऊपर से बना हुआ तो सर्दी ज़्यादा नहीं लगेगी, और गर्मी में अगर हमारा टीन सेड हम जो हमारा सीमेंट की चादर होती है वो भी डलवा लें तो भी गर्म हो जाता है, तप जाता है।
हम्म। हाँ, और गर्मी भी कम लगती है। गर्म हो जाता है। अब देखिए अगर आप टीन सेट भी डलवाएंगे तो उसके ऊपर आपको या तो पुराल या जैसे पत्ती या कुछ चीज़ डालना पड़ेगा।
छप्पर वगैरह से नॉर्मली बनाना पड़ेगा।
हाँ, ऐसे ही हमने क्या, हमने पन्नी डालने के बाद उस पर सीट डाली, उसके बाद पत्ती डाल दी उसके ऊपर, पत्ती गन्ने की पत्ती और डाल कर उसमें बांध दी, तो ऐसे ही मजबूत हो गया हमारा।
अच्छा, मतलब ये मजबूत हो गया अपना। अच्छा सर, तो अब हम बात करें जी, लगभग आप कितने दिन से ये desi murgi farm चला रहे हैं?
बिल्कुल। देखिए लगभग मुझे 3 साल पूरे हो गए, 3.5 3.75 साल हो गए चलाते हुए।
3.5 से 3.75 साल आपको हो चुके हैं। बहुत बढ़िया, तो काफ़ी लंबे समय से आप इसमें हैं।
जी जी। हाँ
अब भाई देखो, जो नया किसान भाई देख रहा है, आप जैसे लोगों से मैं इसीलिए मिलवाता हूँ ताकि उनको एक ग्राउंड लेवल की सही वाली जानकारी मिल पाए।
बिल्कुल बिल्कुल।
क्या होता है आज की डेट में, जैसा मैंने वीडियो के शुरू में ही बताया कि भाइयों लाखों करोड़ों कमाने के सपने जो बेरोजगार भाई हैं उनको बहुत से तथाकथित यूट्यूबर हैं जो दिखाते हैं, भाई देखो आप थंबनेल लगा दिया, फोटो लगा दिया जी, देखो उन्हें सरकारी Teacher के साथ में 10 लाख कमा रहे हैं, 20 लाख कमा रहे हैं।
हम्म। हाँ हाँ, नहीं ये ऐसा नहीं है। हम्म। नहीं ऐसा ऐसा।
तो वो जानकारी थोड़ा सा लोगों को जो गलत जानकारी है वो दे देते हैं।
जी जी
तो जो लाखों और करोड़ों कमाने के सपने दिखाते हैं यूट्यूब पे, कुछ भाई बंधु हमारे, कुछ बड़े भी हैं, बुजुर्ग भी हैं, भाई देखो आप सिर्फ अपने व्यू बढ़ाने के लिए गलत जानकारी किसान भाई को देते हो।
जी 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 बिल्कुल। हम्म। नहीं नहीं देनी चाहिए, हाँ किसी
और कल को बहुत सारे भाई हैं मेरे पास फ़ोन करते हैं, तो मैं कभी किसी को सलाह नहीं देता कि भाई 1000 बच्चों से आप शुरू कर दो, पहले आप अपनी मार्केटिंग करो उसके साथ शुरू करो।
नहीं करनी।
तो हम वही एकदम एक्चुअल जानकारी आपसे लेना चाहेंगे जो सही जानकारी है कि क्या सच में ऐसा होता है कि आपने तो 2000 बच्चों का फार्म शुरू किया हुआ है, 3 साल से आप कर रहे हैं, कि साल भर में आप 10 लाख रुपए कमा लें?
हम्म। जी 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 जी।
मैं साल भर की लेके चलूँ, लोग बात तो महीने महीने में 10 लाख बता देते हैं।
नहीं ऐसा तो नहीं नहीं नहीं, ऐसा तो बिल्कुल नहीं है, कोई जादू छड़ी तो है नहीं घुमाई यार नोट झड़ने लगे, ऐसा तो है नहीं।
हाँ जी बिल्कुल।
इसमें तो शुरू पहली बात तो यह है कि इन्वेस्ट बहुत होता है, और फिर दूसरी बात ये ब्रॉयलर में इसमें अंतर ये है कि भाई उसका तो मालिक एक साथ एकदम उठ जाएगा, इसमें आपको अपना काम बनाना पड़ेगा, मार्केट अपनी बनानी पड़ेगी, आपको ही बेचना है।
खुद को अपना नाम ब्रांड खुद बनाना पड़ेगा।
हाँ, खुद ही बनाना पड़ेगा।
और अब आपने अगर 1000 बच्चे डाल दिए, आपका नाम है नहीं, आपको कोई जानता नहीं आस पड़ोस में, तो जो FFG कहते हैं जी ना, पहले तो ये दाना खाता है और फिर नहीं बेच पाए तो घर को खा जाता है।
जी। हम्म। हम्म। हाँ बिल्कुल खा जाता है।
तो ये कहावत सही है एकदम।
बिल्कुल बिल्कुल सही बात है।
तो अगर हम इन्वेस्टमेंट की बात लेके चलें, हम एवरेज मोटा मोटा 1000 बच्चों का ही लेके चलें, कोई भाई अगर 1000 बच्चों से शुरू कर दे तो कितना खर्चा लगभग 1000 बच्चों को पालने पे आ जाएगा?
जी। देखिए पहली बात तो अगर कोई शुरुआत कर रहा है तो 1000 से ना करे।
<laughs> ये तो सबसे सही बात है।
हाँ
तो हम 100 बच्चों का एक मोटा मोटा एक लेके चलते हैं।
100, हाँ 100 का ही ठीक है।
हाँ जी, ज़्यादा ना लेके चले
हाँ, इससे ज़्यादा करना भी नहीं चाहिए शुरुआत में, तो नहीं करना चाहिए। और फिर नए किसान को मौसम के हिसाब से करना चाहिए।
भी। आप अगर मान लीजिए होली का सीन आ रहा है, जैसे इस बार 2023 में 25 दिसंबर मार्च के आसपास की होली है, तो आपका ये FFG अगर आप डालेंगे, आप 250-300 ग्राम का 15 दिन का बच्चा लें, तो उसके बाद 2 महीने भी आपको मिल जाए तो आपका मीट पर्पज से तैयार हो जाएगा।
बिल्कुल बिल्कुल लास्ट में। हम्म। तो हाँ वो तैयार हो जाएगा, तैयार हो जाएगा बिल्कुल।
तो जो नए किसान भाई देख रहे हैं, अगर वो 15 से 20 जनवरी तक भी बच्चा डालेंगे 250-300 ग्राम का, तो वो मार्च तक उनका होली तक तैयार हो जाएगा।
हम्म। हाँ तो वो तैयार हो जाएगा, बिल्कुल तैयार हो जाएगा।
तो नए किसान भाई छोटा बच्चा लें या तैयार किया हुआ बच्चा ही लें?
नहीं देखो, एक दिन का तो बिल्कुल ना लें, नए किसान तो ना लें, पुराने तो भाई वो तो कर रहे हैं।
भाई देखो, जो एक्सपर्ट है वो तो कर ही लेगा,
हाँ, बाकी नए किसान तो बिल्कुल ना लें, अगर 250 ग्राम का बच्चा लें तो वो ज़्यादा बेहतर है।
250 ग्राम का बच्चा लें।
हाँ, वो उसमें फिर ज़्यादा मोर्टेलिटी का चांस कम हो जाएंगे, वरना तो ये ऐसी सर्दी में तो नया किसान तो सबको मार लेगा।
तो जो हम 100 बच्चों की बात करें, अगर 100 बच्चों को तैयार करने में FFG को लेके बच्चे की कोच से और दाने तक लगभग कितना खर्चे में तैयार हो जाता होगा?
जी। देखिए लगभग जो है एक मुर्गा, ये अगर आपको भाई वजन ही बढ़ा के बेचना है, देखो दो तरीके हैं।
हाँ,
अगर एक तो आपने वजन बढ़ा के बेच दिया,
आप सिर्फ कंपनी के फीड पे पाल रहे हैं,
हाँ, तो वो तो क्या, वो उसका जो जो मांस होता है वो कच्चा होता है, वो ब्रॉयलर की तरह ही होगा बिल्कुल।
उसमें देसी वाला कोई लुक नहीं रहेगा।
हाँ, अब बात आएगी नहीं। कम से कम अगर आपको लग रहा है कि हाँ देसी करना है तो कम से कम 4 महीने होने चाहिए।
अच्छा,
4 महीने मुर्गा लगता है कि हाँ कुछ ठीक हो गया, तो उस आप जो फीड खिला रहे हैं, फीड खिलाने के साथ और चीज़ भी दें। अब 4 महीने आप फीड भी पालोगे तो खर्चा आएगा बहुत।
ज़्यादा खर्चा आएगा।
हाँ, तो आप उसको बेच खिलाएँ, हरा चारा खिलाएँ। अब हमारा क्या, हम हरा चारा भी खिला रहे हैं इनको।
अभी जैसा दिख रहा है आप ये गोभी के पत्ते लेके घूम रहे हैं इनके साथ में, और आपने अपनी खुद की घर के ये फार्म के बाहर ही घर के लिए गोभी भी लगाई हुई है।
हाँ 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 बिल्कुल।
तो गोभी जो है वो इंसान खा रहा है और जो पत्ते जो हैं ये आपके मुर्गे खा रहे हैं।
हाँ हाँ वे ये हाँ ये खा रहे हैं।
<laughs> ये भी काफ़ी बढ़िया है। तो आप इनको कितना हरा चारा दे रहे हैं लगभग?
देखिए दाना तो मैं इस समय जो है ये लगभग 2 महीने के हो गए हैं, तो मैं इनको 65 से 70 ग्राम पर डे का दाना दे रहा हूँ।
दाना दे रहा हूँ, और उसके अलावा हरा चारा,
उसके अलावा अपना हरा चारा, हरा चारा का तो ये है कि यहाँ जंगल आए पत्ते तोड़ के घेर दिए, शाम को बरसीम है तो बरसीम कुट्टे घेर दी या लेटा घेर दिया, तो वो तो
मतलब 50% के आसपास हम लेके चलें तो आप इनको ग्रीन
हाँ हाँ 50-50 चल रहा है।
ग्रीन पाउडर चल रहा है।
अच्छा, बहुत बढ़िया है।
हाँ
चलिए जी, तो इनमें लगभग हम अगर एक मुर्गे की बात करें तैयार होने में लगभग कितना खर्चा हो जाता होगा?
लगभग देखो 400 रुपये आप मान के चलो, 400 रुपये का एक बच्चे पे मतलब पूरा तैयार करने में लगभग 400 रुपये खर्चा, हाँ आ जाएगा इतना।
पूरा तैयार करने में 4 महीने में खर्च आ जाएगा। तो उसके बाद वही है जी, एवरेज आप फुटकर अगर रेट की बात करें, लोकल में बिकता है जैसे, तो कितने का चला जाता है अपने यहाँ से?
फुटकर में देखिए अगर 4 महीने का मुर्गा है बढ़िया है, अगर बांग देने लगा है तो 700, 600, 800, 1000 तक का भी चला जाता
तो मतलब 30% प्रॉफिट हम लेके चल सकते हैं।
है। हाँ हाँ इतना ले सकते हैं।
मैं अगर आपने 1000 बच्चों पे 100 बच्चों पे 40,000 रुपये इन्वेस्ट किया तो आप 70,000 का उसको बड़े आराम से बेच सकते हैं।
70,000 रुपये आप हाँ आराम से कमा लो।
और भी पहले महीने तो आपको 2 महीने लग ही जाएंगे, 3 महीने लग जाएंगे उसको तैयार करने में।
हाँ बिल्कुल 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 लग जाएंगे, बस रोटेशन बन जाएगा, धीरे धीरे बिकते रहेंगे वो जो है, फिर आपको इनकम भी होने लगेगी।
उसके बाद आपका मंथली का रोटेशन बन जाएगा। तो अगर मोटी मोटी बात करूँ मैं, 100 बच्चे अगर सही आपने पाल लिए और उनमें कोई बीमारी ना आए तो मैं 30 को भी छोड़ो 20 ही लेके चलूँ, दाना खर्चा मेहनत भी हम अपने 10,000 रुपये मजदूरी भी लगा लें, तो आदमी घर रहते हुए 100 बच्चों से भी 20,000 रुपये महीना कमा सकता है, 3 से 4 महीने बाद रोटेशन बना के।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल हाँ हाँ लगभग कमा लेगा। हाँ रोटेशन बात मेन चीज़ रोटेशन बनाने की है।
हाँ भाई, अपने यहाँ मार्केट कैसी है, रोटेशन बनाने की तो बात है, अगर कोई बीमारी आ गई, कोई समस्या आ गई तो आदमी का वो भी नुकसान हो जाएगा।
हम्म हम्म हाँ तो फिर तो हाँ वो तो नुकसान हो जाएगा
तो ओवरऑल अगर हम लेके चलें, आपको 3 साढ़े 3 साल के आसपास हो गए भाई, अभी तक आपको ये काम कैसा लगा, कैसा एक्सपीरियंस रहा अभी तक आपका, अगर हम लेके चलें तो?
जी। देखिए अगर कोई आदमी परमानेंट इसी पे निर्भर रहे तो मैं कहता नहीं भाई इसी पे तो बिल्कुल आदमी ना करे तो बढ़िया है।
भाई देखिए, अगर आपके पास कुछ ज़मीन जायदाद नहीं है, आप खेती बाड़ी नहीं कर रहे हैं, कुछ करने के लिए नहीं है, नौकरी नहीं कर सकते, तब तो ठीक है, आप इसी काम को कर लें भाई।
हाँ हाँ
उसके साथ में लेकिन अगर अपनी खेती चल रही है तो खेती के साथ में मैं तो समझता हूँ हर गांव में एक desi murgi farm हो तो बड़े आराम से चल जाएगा भाई।
साइड बिजनेस है। हाँ बिल्कुल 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 चल जाएगा।
100-200 बच्चे तो आपके मंथली का बड़े आराम से वहाँ से उठते रहेंगे
अब इसमें भी ये है कि अगर आप ये कह रहे हो कि 100 बच्चे आपने पाल लिए, आप पूरा दिन रुपये दे रहे हो, आपने 100 बच्चों को क्या करा, सुबह को अगर 10 मिनट पानी भर दिया और सुबह को दाना डाल दिया, पूरे दिन आपने क्या करा उसमें, कुछ काम तो किया नहीं उसमें आपका तो वो तो आप टाइम गला ही रहे हो।
भाई। आपका टाइम बर्बादी, टाइम तो बर्बाद। हाँ
तो उसके साथ में अगर आप कुछ और करो तो वो मतलब एकदम से इसी पर डिपेंड है, तो साइड बिजनेस के लिए ये ठीक है।
भाई, जो छोटा किसान देख रहा है, जो 2, 4, 10 बीघे ज़मीन वाला है वो साइड में कर सकता है।
हाँ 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 भाई सुबह को दाना पानी कर दिया सब, फिर अपना काम पे चले गए।
जो कोई बेचारा फेरी वाला है, कोई फेरी का सब्जी बेचने का काम करता है, वो अपना बची कुची सब्जी ला के इनको खिला सकता है और साइड में अपना सुबह दाना पानी भर के अपना सब्जी बेच सकता है, जा सकता है।
हाँ इनको खिला दे। हाँ वो अपना कहीं शाम तक फ्री रहो अपना कहीं बिल्कुल भी।
मतलब एक नॉर्मल इंसान के लिए छोटे बच्चे शुरू कर सकता है।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
और जो बड़े पैसे वाला है भाई, वो तो आप 2000 बच्चे डाल ले, वो आप अपना गाजीपुर मंडी में बेच सकते हैं।
वो तो भाई कैसे भी कर लेगा, बड़े पैसे वाला तो कैसे भी कर लेगा।
वो तो इन्वेस्टमेंट है उसका, वो तो जी प्रॉपर्टी में एक तरह से इन्वेस्टमेंट कर दिया और अपना जब चाहे मन किया तब बेच दिया
<laughs> हाँ इन्वेस्ट कर, हाँ बिल्कुल बिल्कुल। छोटा आदमी ऐसे नहीं कर सकता है।
भाई छोटे आदमी के लिए।
हम्म
तो जो नए दर्शक भाई हैं, जो एकदम ग्राउंड लेवल से हमें देख रहे हैं, जुड़े हुए हैं, जो 100-200 बच्चे से शुरू करना चाहे, तो उनको आप क्या बताना चाहोगे जी, इसमें कुछ बीमारियां वगैरह रख रखाव कैसे करना चाहिए और किस किस तरह की बीमारियों का सामना करना पड़ जाता है? क्या अपने साथ में भी कभी ऐसा हुआ?
हाँ, शुरुआत में हो सबसे पहले तो ब्रूडिंग ही है सबसे मेन चीज़। तो इस मुर्गी का जीवन काल जो होता है वो ब्रूडिंग पे निर्भर करता है, आप तो सब जानते ही हैं।
अच्छा,
तो ब्रूडिंग अगर बढ़िया है उसकी, तो या तो किसी जो जानकार है ब्रूडिंग करने वाला उससे करा हुआ लें।
तो ब्रूडिंग करा लें, भले ही आपको भाई एक दिन का बच्चा अगर 30 रुपये का मिल रहा है, ब्रूडिंग करके कोई आपको 60 रुपये का बच्चा दे रहा है, आप अगर खुद भी उसको 15 दिन ब्रूडिंग करेंगे तो वो भी आपका 50 का बैठ जाएगा।
हाँ हाँ, तो कोई दिक्कत नहीं है। हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल इतना।
और भगवान ना करे भाई, जो नया किसान भाई देख रहा है उनके साथ में कोई समस्या आ गई, आपने 100 बच्चे तो डाले उसमें से 20 आपके मर गए, तो ज़्यादा समस्या आती है।
हाँ, उसके साथ कोई दिक्कत हो। हाँ तो फिर हाँ
तो उससे अच्छा है, हो सकता है जो 60 रुपये में आपको दे रहा है वो 5-7 रुपये अपनी मेहनत का 15 दिन का आपसे ले लें।
हाँ ले रहे तो आप तो सेफ हो उसमें फिर।
हाँ, तो आपको तो 100 के 100 मिलेंगे, और आप 15 दिन बाद अगर खुद पालेंगे तो हो सकता है आप 100 के 50 ही कर लें उनको।
आप बिल्कुल 100 मिलेंगे आपको। हम्म। हाँ, अरे 100 के बीच भी रह जाते हैं, ऐसे भी होता है।
<laughs> तो ये काफ़ी बढ़िया जानकारी मास्टर साहब ने दी कि भाई जो नया किसान भाई देख रहा है ना, वो ब्रूडिंग किया हुआ बच्चा ले, क्योंकि ब्रूडिंग ही मेन चीज़ होती है मुर्गी फार्म में।
हाँ मेन चीज, हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
तो अगर मास्टर जी हम चलते चलते, जो मैंने बहुत सारी वीडियो आपकी और भी देखी हैं, कुछ भाइयों ने 10-10 लाख के 5-5 लाख के ऐसे पोस्टर लगा दिए हैं जी, सरकारी Teacher होने के साथ में मास्टर जी 6 लाख कमा रहे हैं, 10 लाख कमा रहे हैं, तो क्या इसमें कुछ सच्चाई है?
जी जी। नहीं, ये गलत है। मैंने किसी वीडियो में आपने मेरे मुंह से ये नहीं सुना होगा। लोग आते हैं वीडियो बनाने, जैसा आप है वो भी और भी आते हैं।
भाई सबका स्वागत है, जो आना चाहे आ सकता है।
हाँ, मैंने किसी भी वीडियो में अपने मुंह से ये नहीं कहा कि मैं 10 लाख कमा रहा हूँ या साल में 20 लाख, नहीं, ऐसा नहीं कहता मैं, तो कहता ही नहीं हूँ। अगर एक महीने में अगर 5,000 10,000 ही बच रहे हैं तो बहुत है। मैं ये नहीं कहता हूँ कि लाखों के सपने, नहीं, बिल्कुल ऐसा कुछ नहीं है। अभी मेरे पास एक फ़ोन आया तो वो कह रहे थे नया फार्म शुरू करने के लिए कह रहे थे, और वे कह रहे थे कि यार मेरे पास 50,000 रुपये हैं, मैं 50,000 रुपये लगा कितने महीने का, मतलब हर महीने कितने कमा लूँगा।
हर महीने कितना कमा सकता हूँ।
तो मैंने कहा यार ये तो कोई बात नहीं, 50,000 में तो आपका फार्म भी नहीं बनेगा। बोले यार मुझे तो ये बताया गया वीडियो में कि भाई मैं तो 50,000 रुपये लगा 40,000 रुपये हर महीने का कमा लूँगा।
<laughs>
तो मैंने कहा ये तो नौकरी करने वाले सब बेकार ही है तो।
तो यही मैं उन भाइयों से कहना चाहता हूँ जो यूट्यूब पे ऐसे लोगों को भ्रमित कर रहे हैं ना कि 50,000 कमा के 40,000 आप लगा के 50,000 आप 40,000 कैसे कमा सकते हो।
<laughs> हाँ हाँ, नहीं ऐसा नहीं, नहीं ऐसा नहीं होता है।
तो भाइयों ऐसा भी ना करें, ठीक है आप यूट्यूब चला रहे हैं, आप यूट्यूब पे वीडियो डाल रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, लेकिन हम नहीं चाहेंगे कि कोई गरीब किसान जो बेचारा 50,000 रुपये इन्वेस्ट करे और वो सारा नुकसान कर ले अपना, तो वो काम नहीं करना चाहिए।
हम्म। हाँ, भ्रमित हो उसको नुकसान हो, नहीं। हाँ नहीं, बहुत नहीं होना चाहिए।
जो सही जानकारी है, जो एक्चुअल जानकारी है, और जो नए किसान भाई आप देख रहे हो, आप जो काम शुरू करना चाहते हो, सिर्फ वीडियो देख के आप काम शुरू ना करें,
किसी किसान से मिले, पालने वाले से मिले, उसके पास जाएं।
आप आसपास के किसान के पास जाएं।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल,
भाई आप अगर अमरोहा, मुरादाबाद, बिजनौर के आसपास से हैं तो आप मास्टर जी हैं, और भी बहुत सारे किसान भाई हैं, आप हमारे चैनल पर आसपास की वीडियो देख सकते हैं, आप किससे मिल सकते हैं।
बहुत लोग हैं।
आपको कोई ज़्यादा समस्या आ रही है, आपको बीमारी आ रही है, आप बेझिझक हमें कभी भी व्हाट्सअप कर सकते हो, तो हम भी आपको दवाई वगैरह बता देंगे, कोई दिक्कत नहीं।
बिल्कुल।
बाकी मास्टर जी का नंबर मैं आपको वीडियो के नीचे आपको डिस्प्ले पर शो हो रहा है, तो नंबर आपको इनका मिल जाएगा, आप इन्हें कभी भी कॉल कर सकते हैं। और कोशिश करें भाई कि सुबह से शाम तक ही कॉल करें, रात के 12 बजे भी।
बिल्कुल कर। हाँ हाँ बिल्कुल, हाँ हाँ, ऐसा नहीं है।
कई बार क्या होता है वीडियो देख के कुछ भाई रात में ही सोच लेते हैं कि अभी बस मैं रात के 12 बजे बिजनेस शुरू करूँगा, तो 12 क्या मेरे पास 2-2 बजे भी रात को फ़ोन कर लेते हैं।
हाँ हाँ हाँ, करते हैं, ऐसा करते हैं लोग।
तो अब मुझे मजबूरी में फ़ोन रात को साइलेंट करके सोना पड़ता है।
हाँ, तो ऐसा ना करें।
तो रात को भी ना करें भाई, किसी की पर्सनल लाइफ भी उसको डिस्टर्ब ना करें। मास्टर जी भी हैं भाई, देखो परिवार भी देखना होता है, तो आप दिन में सब कभी।
दिन में कभी भी कर लें, कोई दिक्कत नहीं है।
चलिए मास्टर जी, बहुत बहुत धन्यवाद, आपने एकदम जो सही जानकारी थी, जो लाखों के सपने वाली बात थी, उसकी सच्चाई बताई और किसान भाइयों को एक सही जानकारी मिल पाए, तो उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
हाँ बिल्कुल। बहुत बहुत धन्यवाद साहब आपका, हमारे फार्म पे आए आप भी।
और भाइयों ऐसी वीडियो आपको हमेशा हम कोशिश करते हैं देते रहें, तो आपको वीडियो में दी गई जानकारी अगर बढ़िया लगी हो, मास्टर जी की बातें पसंद आई हो और एक सच्चाई वाली जानकारी से आपको कुछ अच्छा लगा हो, तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और कोई खर्चा नहीं है भाई, बिल्कुल फ्री होता है, हमें भी अच्छा लगता है, हम आपके लिए कोशिश करते हैं और ज़्यादा वीडियो ऐसी लेके आएँ। तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ में ये बेल आइकन ज़रूर दबाएँ, उससे क्या होता है कि आपको हमारी किसी भी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन तुरंत मिलती है। तो बहुत बहुत धन्यवाद भाइयों आपका वीडियो देखने के लिए।